Hello friend, Glinky kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ सांभर। तो सांभर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हैं, जिसमें कि ये है कद्दू, जिसे लौकी भी बोलते हैं, और ये बैगन है, और ये गाजर है थोड़ी सी, और ये गोभी है थोड़ी सी। और यहाँ देखिए मैंने बारह कली लहसुन को क्रश कर लिया है, और ये हाफ इंच टुकड़ा अदरक का है जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया। आप इसे कूट भी सकते हैं, क्रश कर सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए, इन सब्जियों में यहाँ पर ड्रम स्टिक नहीं है मेरे पास में, क्योंकि अभी सीज़न नहीं है, कुछ ठंडी पड़ रही है। तो तो आपको मिले तो आप ज़रूर डालिएगा, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सांभर का। तो मैंने इन सब्जियों को धोकर रख लिया है, और मैंने यहाँ पर एक कप दाल लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक कप दाल लिया है, तो मैं एक कप दाल से ही सांभर बनाऊँगी। तो मैं इसे धो लेती हूँ पहले। तो फ्रेंड देखिए, ये दाल है, ये अरहर की दाल है, इसे तूर की दाल भी बोलते हैं। इससे सांभर बहुत अच्छी बनती है। अगर आप इससे बनाना चाहें तो बनाएं, नहीं तो मूंग की दाल से भी सांभर बहुत अच्छी बनती है, लेकिन इस दाल से बहुत अच्छी बनती है फ्रेंड। तो मैं यही बोलूँगी कि आप तुअर दाल से, अरहर दाल से ही बनाइए। तो इसे हम धो लेते हैं पहले फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, मैंने दाल को अच्छे से साफ़ कर लिया है। हम इसे कुकर में डाल देते हैं। ये तरीका बहुत ही अच्छा लगता है मुझे बनाना। मैं जब भी बनाती हूँ सांभर तो इसी तरीके से बनाती हूँ, और मैं इसलिए ये वीडियो को अपलोड कर रही हूँ ताकि आप लोग देखें और इस तरीके से ज़रूर बनाइए। ये बहुत ही आसान है बनाना और बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है और बहुत टेस्टी भी बनती है ये सांभर। तो फ्रेंड देखिए, मैंने कुकर में दाल को डाल दिया। अब हम इसमें कद्दू डाल देते हैं। अब सारी सब्जियों को मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने लिए हैं, अदरक भी, लहसुन भी। तो फ्रेंड देखिए, मैं यहाँ पर दाल और सब्जी के हिसाब से यहाँ पर नमक डाल दे रही हूँ, और इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ मैं आधे चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, फिर बाद में मैं डालूँगी। और फ्रेंड मैं इसमें डाल रही हूँ सांभर पाउडर। ये देखिए, ये एक चम्मच इतना है, तो मैं इसमें डाल दे रही हूँ। इससे अभी डालने से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाता है दाल सब्जी में, और इस तरीके से आप एक बार ज़रूर डालिएगा। अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड पानी। तो यहाँ पर मैं दाल के हिसाब से पानी डाल दे रही हूँ, जितने में दाल अच्छे से पक जाए। और ये दाल फ्रेंड पाँच मिनट में बन जाती है, जब मैं घर में बनाती हूँ तब तो ये पाँच मिनट में ही बन जाएगा। और आप जहाँ बनाते हैं, जिस तरह का दाल आपको मिल रहा है, तो अलग अलग तरीके से भी दाल पकता है फ्रेंड। तो आप जब बनाएं तो देख लें आपकी दाल कितने टाइम में बन जाती है, उस तरीके से ही आप दाल को बनाइएगा। तो मैं तो मैं इसे गैस ऑन करके चढ़ा देती हूँ पाँच मिनट के लिए। एक भी सिलाने के बाद मैं पाँच मिनट के लिए कम कर कर इसे बना लूँगी, फिर गैस को ऑफ कर दूँगी।
तो देखिए फ्रेंड, पाँच मिनट मैंने दाल को पकाया है और ये दाल देखिए कितनी अच्छे से बन गया है और दाल अच्छे से गल गई है और सब्जी सब भी। तो हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लें और आप चाहे तो इसे अच्छे से दाल घोटने वाले से दाल इसको अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स कर लें। तो फ्रेंड मैं इसे इसी तरीके का रहने दूंगी। अब हम इसे साइड कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए, अब मैं सांभर बनाऊंगी। तो इसमें कुछ मसाले जाते हैं। तो यहाँ मैं कढ़ाई को गर्म कर ली हूँ। अब इसमें मैं तेल डाल दे रही हूँ। ये सरसों का तेल है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। तो तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैंने तड़का लगाने के लिए यहाँ पर लिया है मेथी, जीरा, ये सरसों है जिसे राई भी बोलते हैं, ये काली वाली सरसों है, कढ़ी पत्ता है, दो सूखी लाल मिर्चें हैं और एक हरी मिर्च है और प्याज है। तो पहले हम तड़का लगाते हैं इधर।
तो देखिए फ्रेंड, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें मेथी दाना डाल दे रहे हैं और जीरा डाल दे रहे हैं इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे सरसों, साथ में दो लाल मिर्चें। अब ये देखिए क्रैकल हो गया अच्छे से। हम इसमें कढ़ी पत्ता डाल देते हैं। तो मैंने कढ़ी पत्ता डाल दिया है। अब हम इसमें हरी मिर्चें डाल देते हैं फ्रेंड, और हम इसमें प्याज डाल देंगे। ये प्याज मैंने, छोटा प्याज मैंने चॉप किया है, मीडियम से थोड़ा छोटा ही था। तो हम इन सबको भून लेते हैं फ्रेंड।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड, प्याज का कलर चेंज हो गया है। हम इसमें डालेंगे मसाले। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ धनिया पाउडर है एक चम्मच, लाल मिर्च है तीखी वाली वन फोर्थ चम्मच, यहाँ मैं वन फोर्थ चम्मच हल्दी ले रही हूँ, यहाँ मैं वन फोर्थ चम्मच जीरा पाउडर ले रही हूँ और मैं सांभर मसाला ले रही हूँ। तो यहाँ हम सांभर मसाला दो चम्मच डालेंगे फ्रेंड। तो मैंने सांभर मसाला दो चम्मच डाल दिया है इसमें। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। इन सबको एक साथ भून लेंगे।
इससे हमारी सांभर बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी फ्रेंड। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा, चटपटा सा। और इस तरीके से एक बार बना लेंगे तो बार बार इसी तरीके से बनाना चाहेंगे। तो हम मसाले को भून लेते हैं फ्रेंड। मैंने फ्लेम को भी हाई कर दिया है। तो फ्रेंड देखिए ये हींग है जिसे मैंने पानी में अच्छे से घोल लिया है। तो हम इसमें हींग डालेंगे ऊपर से, और आप चाहें तो हींग तड़के में भी डाल सकते हैं। तो हम इससे मसालों को अच्छे से भून लेते हैं इसके साथ में। अब देखिए ये मसाला अच्छे से भून गया है, तो हम इसमें सांभर डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड ये मसाला अच्छे से भून गया है, हम इसमें सांभर डाल देते हैं। और एक बात मैंने फ्रेंड आपको नहीं बताया, इसमें मैंने टमाटर नहीं डाला है। तो देखिए फ्रेंड ये मैंने डाल दिया इसमें दाल को और सब्जी जो मैंने बनाई हुई थी, और इसकी देखिए थिकनेस। तो हम इसमें और थोड़ा पानी डालेंगे, बहुत गाढ़ा है। मैंने यहाँ पर एक गिलास और पानी डाल दिया है फ्रेंड। और मैंने इसमें टमाटर नहीं डाला था, आप मेरे पास टमाटर थी नहीं फ्रेंड, इसलिए मैंने नहीं डाला। मैं जब भी बनाती हूँ तो टमाटर उबलने के समय में, जब दाल मैं उबालती हूँ सब्जी के साथ में, उस समय मैं टमाटर डालकर उबाल लेती हूँ। आप डालें तो दाल के साथ ही दो टमाटर को उबाल लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड ये मैंने पानी डाल दिया है इसमें। हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प, जो मैंने सोख करके रखा हुआ है इमली को। ये देखिए फ्रेंड ये इमली का पल्प है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो चलिए हम अब हम इसे एक बार और मिला लेंगे। तो इमली से सांभर का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में फ्रेंड। तो हम इसे अब उबलने देते हैं, बस ये उबल जाएगा और सांभर बनकर तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड हम इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, क्योंकि दाल उबलने के समय मैंने कम ही नमक डाला था, तो मैंने इसमें नमक डाल दिया है। तो देखिए फ्रेंड ये सांभर बनकर तैयार हो गया है। आप इस तरीके से सांभर को ज़रूर बनाइएगा। ये सांभर उबल गया है अच्छे से, और आप अपने हिसाब से इसे गाढ़ा या पतला रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए ये मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब हम इसे सर्व कर कर दिखाते हैं आपको। तो देखिए फ्रेंड ये सांभर बन गया है, मैंने इसे सर्व भी कर लिया है एक बोल में। और आप इस तरीके से एक बार ज़रूर सांभर को ट्राई कीजिएगा, तो आपको बहुत पसंद आएगा और आप इसी तरीके से बनाना चाहेंगे। तो आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं फ्रेंड, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर और कमेंट कीजिए। कमेंट करना बिल्कुल भूल जाते हैं, आपके कमेंट से ही मुझे हिम्मत मिलती है आगे बढ़ने की। तो फ्रेंड thank you.